दोस्तों कैशे हैं नमस्कार मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत सागत है जिसका नम है शूगर कैन फार्मिंग चैनल जो मेरे दोस्त पहली बार इस वीडियो को विजिट कर रहे हैं वो नीचे लाल सस्क्राइब बटम को दबा दें और चैनल को सस्क् स्क्राइब लोगों तक पहुंच जाएगा यह जो मैं आप दिखाने जा रहा हूं मैं यह गन्ये के टॉपिक पर वीडियो देखेगा मित्रों कई हमारे जो होते हैं कमेंट करते हैं और रिप्लाई भी करते हैं लेकिन वो पूरा वीडियो नहीं देखते हैं और थोड़ा स देखिएगा सुरू से लेकर लाट्स तक और कोई रिप्लाई या कोई मैसज या कोई जानकारी पूछना चाहते हैं आप रिप्लाई करें तुरंत आपको आंसर दिया जाएगा और कॉल पे भी आप लोगों को जानकारी दी जाएगी कोई ऐसी बात नहीं है मित्रों और और जानकारियां अगर आप चाहते हैं अगरी खरकर के बारे में तो मेरे है कुर्ण पर चले जाएगे, एक छोटी सी मारे आप को बता रहा हो rocky का आप मेरे चैनल पर जाएन, सारे वीडियो देखिए काफी अच्छे वीडियो है, जब आप मेरे पूरे वीडियो देखेंगे, स पहले साल की नहीं है यह एक बार कड़ चुकी है दुबारा है आप इसकी हाइट लंबाई देखने के कोशिच करें मैं आपको दिखाऊंगा आप देख सकते हैं यह यहां से देखिए इसकी हाइट और इसकी लंबाई बहुत अच्छी है और यह व्रैटी जो है जीरो 51-91 नोट कर लीजिए व्रैटी का नाम मैंने बता दिया आपको तो यह व्रैटी जो है किसान भाईयो और जितने मेरे मित्र गण है इस व्रैटी को आप लोग भी लगाईए और अच्छा उत्पादन मिलेगा इसकी हाइट लंबाई भी काफी होती है और ग्रोथ भी अच्छा करता है और इसके साल दूसरे साल की जो पेंड़ी होती है बहुत अच्छी होती है मित्रो कोई ऐसी बात नहीं है कई भाई कहते हैं कि इसकी पेंड़ी बहुत कम होती है आप देख सकते हैं मैं पूरी दिखानी की कोशिच कर रहा हूं आप लोग हो फ्लॉट में अबने यह अब यहां पिसकी लंबा यह हाइट काफी है देख सकते हैं गन्य की दूसरे साल का है यह देख सकते हैं इस गन्य को आप यहां पर देखिए जिस गन्ने की हाइट देख सकते हैं आप यहां पर कि यह कितने फिट का गन्ना है यह हाथों में लिए हुए है बाई जी और यह फ्लॉट में इसकी कटिंग हो रही है अब इसको रख दीजिए देख सकते हैं आप अजी यह बताइए आप एक मिटा आपको मैं इंट्रेक्शन करवाता हूं यह जो है गन्ने की यह कटिंग है यह दूसरे साल की है बताइए पेड़ी गन्ना है पेड़ी गन्ना है विराइटी क्यान में बता रहे था आप कौन थी देख सकते हैं अगोला भी इसका रहा है वजन काफी होता है मित्रों इसका आप देखिए यहां पर मैं पूरा फ्लॉट दिखा रहा हूं फिर मैं आप लोगों को जानकारी दूंगा इसके बारे में इसमें क्या क्या मैंने डाला था जब यह पहले साल की जब यह कटिंग होई थी यहां पर देख सकते हैं कितनी हाइट कितनी लंबाई का गन्ना है तो ये जब मैंने पहले सल की कटिंग की थी खेद को खाली करके खेद की पत्ती को मैंने निकलवा दिया था बाहर उसको उसके अंदर जलाया नहीं था मतलब कुछ मोटी मोटी पत्ती मैंने उठवा दी थी बागी पत्ती उसी में बिशा दी थी उसके बिछाने के बाद में मैंने पहला पानी दिया पहला पानी देने के बाद में लाइनो में नोट कर लिजी अब 7 kg एक बिगे के लिए है 7 kg नैट्रोजन जिसको यूरिया बोलते हैं वो और एक आता है हमेनो एसिड दानेदार वो दोनों को मिक्स किया उसके बाद में मैंन केजी नाइट्रोजन दोनों चीजों को मिक्स कर लें और डोज बना लें उसके बाद में पहली सिचाई जब करें कटिंग करने के बाद में और उसके बाद में छोड़ दें खेत को फिर आप 15 या 20 दिन के बाद अगर सिचाई करने वाला आपके खेत है अगर सूख रहा है फिर सिचाई करें अगर आम नमी है तो आप रहने दीजिए फिर एक आता है इसके बाद आप इस प्रे करेंगे इस प्रे भी मैं बता देता हूं आपको वो इस प्रे करना इस पे उसके बाद में हिमिन एसिड का एक करना है फानी में घुल बनाएक वह भी लाइनों में प्सक्राइब करुए चेतर जो गन्य में की तो इस सब्सक्राइब को गई है यूर्ए करनेauen लेद डाई घ्रीन अँच्छे तो यह बwać में और आपको बता नहीं पर इसे अड़ान गेस तो यह बधाल नय diligence अमित्रों धन्यवाद जय हिन जय भारत